मुंबई नेवल डॉक्यार्ड में एक हाथसे में तीन नौसानिक शहीद हो गए बताया जा रहा है कि मंगलवार देरशाम आइनस रणवीर में अचानक धमाका हुआ और मौके पर ही नौसेना के तीन जवानों की जान चली गई इस धमाके में कई नौसानिक शक्मी भी हुए हैं जिन्हें इलाज के लिए अस्पिताल में भरती कराया गया है भारती नौसेना के एक अधिकारी ने इस हाथसे के बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि नेबल डौक यार्ड मुंबई पर एक दुरभागे पूर्व घटना हुई आइनेस रणवीर के एक आंत्रिक कंपार्टमेंट में विस फोर्ट में नौसेना के तीन जवानों की जान चली गई हाला कि हासे के बाद जहांच के चालक दलने स्थिती को तुरंत नियंत्रित कर लिया वरिष्ट अधिकारी ने कहां कि पीड़ित परिवारों को जानकारी देने के बाद हताहत नौसानिकों की पहचान सारवजनिक कर दी जाएगी जानकारी के अनुसार पूर्वी नौसेना कमान में आइनस रन्वीर नमेंबर 2021 से ही तटिये इलाके में ओपरेशनल तैनाती पर था और इसे कुछ देर बाद ही तट की ओर लोटना था लेकिन तभी ये विसफोट हुआ आइनस रन्वीर में ब्लास्ट कैसे हुआ ये अभी साफ नहीं है जांच के लिए बोर्ड ओफ इंक्वाइरी मठाने के आदेश दे दिये गए हैं आपको बता देखी आइनस रन्वीर एक जिद्वोथ है और इसे 28 ऑक्टूबर 1986 में भारती नौसेना में शामिल किया गया था पांच ट्रांशपूर्ट शेणी के विद्वसंकों में से ये चोथा है जिसे 310 नाविकों और 30 अधिकारियों का एक दल संचानत करता है ये हथियारों और सेंसर से लैस है इसमें सता से सता और सता से हवा में मार करने वाली मिसाइल है इसके अलावा इसमें मिसाइल रोधी बंदू के और पंडुबी रोधी रॉकेट लॉंचर भी है। इस हाथसे से पहले जून 2016 में नौसेना के एरक्राफ्ट करियर आएनेस विक्रमादित्त में बड़ा हाथसा हुआ था। जिसमें दो नौसानिकों की मौत हो गई थी। गोआ के पास कारवार नौसेना के बेस पर विक्रमादित्त पर रीफिटिंग का काम चल रहा था तबी हाथसा हुआ था। दुरघटना स्टीपी सीवेच प्लांट में जहरीली ग्यास के रिसाव की वजासी हुआ था। ये वीजियो कैसे लगा कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं देश उदेश की तमाम बड़ी के थबरों से जुड़े रहने के लिए आप सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चानल टीवी नाइन विजिटर्टर लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए बस इतना कीजिए जब कभी दफ्तर से बाजार से घर लोगिए तो इतना खयाल ज़रूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा बुलिये मत कोरोना अभी जिन्दा है